पलवल की अटोहा चौक से गनतंत्र दिवस पर दिल्ली में ट्रेक्टर परेड निकाले रवाना हुए हजारों किसान पर NH-19 इस्तित गाउंसोफता मोड पर पुलिस द्वारा किये गए लाठी चार्ज को किसानों ने सरकार की सोची समझी साज़िश बताया किसानों का खेना है कि विरास्टे दिवच का सम्मान करते हैं लेकिन लाल के लिए पर विशेश समुदाय का जंडा फैराने वाला व्यक्ति चौनाओं में बीजेपी प्रत्याशी का एज़ेंट रहा है और उसके खिलाफ गहनता से जाच करके सकते कारवाही अमल में लाए जा किसान से प्रत्याश को आप लेक्षी से अंदोललन कंजोर थो नहीं अमगर देखो यह आंदोलन कमजोर तो प्रिक करने के लिए लोगों किया जजारों किसानों पर या पिर लोगों किया है जान लेवा अदेखो चिए हम भी हमारा ठैक्टर आगे था हम आप सोठीग है किसानों के हाथ भी तूटे हैं उनके पथरा भी हुआ आगे से मगर यह अच्छा काम नहीं कि है उन्हें हम तो बैठ गें थे बात कर रहे थे कि जो भी करना आप बता हूँ हमारे को मगर उन्हें गलत लाठीया बानी है देखी जहां तक सीक्री सोफता वाला मामला है जो प्र से उठा करके लोगों को वहतर जाने दिया जाए और बीच में निहत्ते किसानों पर जो 26 जन्वरी को देश की असमता का जिंडा लेकर के निकले थे अपनी आवाज को बुलंद करने के लिए उनको रोका जाए और उनके आवाज को दबाया जाए यह जो कायराना हरकत पुल इस वालों ने तोड़ा है उसकी भरपाई की जाए किसानों के टायर ट्रेक्टर के पिंचर कर दिये गई बात करें दूसरी जो आंदोल किसान जो वहां पहुंचे लाल क्ले पर वहां एक धर्म का जंडा फेराए गया क्या कोगे इस वार से किसी किसी का देश का जो पेंडा एक ही है वो तरंगा है और तरंगे में हम लिपट करके हमारे सही अपने आपको गवरवान में मैसुद करते हैं जब सब आता है लाल किला देश की अस्मता से जुड़ा रहा है आजादी के अंदोलन से लेकर कि मुक के इंदर रहा है समय समय पर पर देश का उसके उ पर दोड़े हुए हम इसका प्रजोर वरोद करते हैं और उन्हें किसान नहीं मानते हैं इतना बड़ा अंदोलन है इसके अंदर जो लोग आये हैं गलत हैं वह मुठी भर लोग हो सकते हैं जो जादा संक्या है उन लोगों की है जो सरकार की नीतियों का वरोद कर रहे हैं ज जो उसी के लोग हैं कही न कहीं इंटरनेट सेवा भी बादित कर दी हैं जो तैर रूट थे जो उस पर अवरोद खड़ा किया दिल्ली पुलिस ने कही न कहीं सरकार की एजंसियां फेल हुई है सरकार को जब यह आसंका थी कि कि किस तरह का वाक्या दिल्ली के अंदर हो सकता है तो उन्हें मुस्ताइद रेना चाहिए था हम लाल क्ले पर इस तरह की हरकतों का किसी भी सूरत में समर्थन नहीं करते